गुड मॉर्निंग टू बच्चों। क्लास ट्वेल्व का रजिया सज्जाद जहीर सिक्सटीन चैप्टर जो है उसका शेष भाग देखते हैं। रजिया सज्जाद जहीर की नमक नमक शीर्षक कहानी भारत पाक विभाजन के बाद सरहद के दोनों के तरफ़ के विस्थापित पुनर्वासित जनों के दिलों दिलों को टटोलती एक मार्मिक कहानी है। दिलों को टटोलने की इस कोशिश में अपने पराये देश प्रदेश की कई प्रसिद्ध धारणाओं पर सवाल खड़े किए हैं। विस्थापित होकर आई सिख बीबी आज भी, सिख बीबी आज भी लाहौर को अपना, लाहौर को ही अपना वतन मानती हैं और सौगात के तौर पर वहाँ का नमक लाए जाने की फरमाइश करती हैं। कस्टम अधिकारी नमक ले जाने की इजाज़त दे, देते हुए जिसे ले जाना गैर कानूनी है दे, दिल्ली को अपना वतन बताता है। हम्म। इसी तरह भारतीय कस्टम अधिकारी सुनील दास गुप्त का कहना है, मेरा वतन ढाका है। राष्ट्र राज्यों की नई सीमाएँ, सीमा रेखाएँ खींचती जा, खींची जा चुकी हैं और मज, मजहब, मजहबी आधार पर
कुछ भी करोगी ना मन खुजली हो रहा है ना तो बताएँगे तुम्हें।
और मजहबी आधार पर लोग इन रेखाओं के इधर उधर और मजहबी आधार पर लोग इन रेखाओं के इधर उधर अपनी जगहें मुकर्रर कर चुके हैं। इसके बावजूद ज़मीन पर खींची गई रेखाएँ उनके अंतर्मन तक नहीं पहुँच पाई हैं। राजनीतिक यथार्थ के स्तर पर उनके वतन की पहचान बदल चुकी है, किंतु यह उनका हार्दिक यथार्थ नहीं बन पाया है। एक अनचाही एक अनचाही अप्रीतिकर बाहरी बाध्यता ने उन्हें अपने अपने जन्म स्थानों से विस्थापित तो कर ली, कर दिया है, पर वह उनके दिलों पर कब्जा नहीं कर पाई है। नमक जैसी छोटी सी चीज़ का सफ़र पहचान के इस हार्दिक पहलू को परत दर परत उघाड़ देता है। यह हार्दिक पहलू जब जब तक सरहद के आर पार जीवित है, तब तक उम्मीद की जा सकती है कि राजनीतिक सरहदें एक दिन एक दिन बेमा, बेमानी हो जाएँगी। लाहौर के कस्टम अधिकारी का यह कथन बहुत सारगर्भित है। उन्होंने यह नमक देते वक्त मेरी तरफ़ से कहिएगा, उनको यह नमक देते वक्त मेरी तरफ़ से कहिएगा कि लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा, तो बाकी सब रफ्ता रफ्ता ठीक हो जाएगा। रफ्ता रफ्ता धीरे धीरे।
इसे पढ़ते हुए एक सवाल हमारे सामने हमारे मन में ज़रूर उठ सकता है, क्या धर्म मज़हब के आधार पर हाँ पर नई सरहदों के आर पार फेंक दिए गए लोगों की वह पीढ़ी, जिनके दिलों में अपनी जन्मस्थली के प्रति गहरा लगाव के, के खत्म हो जाने पर रफ्ता रफ्ता ठीक हो जाने की उम्मीद भी खत्म हो जाएगी। क्या नई पीढ़ी के आने पर भी यह उम्मीद नहीं बनी रहेगी? तो बच्चों, आज तक, आज का यहाँ क्लास क्लास समाप्त होता है। ये लेसन के बारे में कुछ बातें थी, वो बताया गया। नेक्स्ट क्लास में आपको पढ़ाया जाएगा। तब तक नमस्कार।